हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. फ्रेंड्स, आज जो है हम आपको Portulaca bonsai या फिर कहिए पर्चुलेन ट्री बनाना बता रहे हैं, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाता है फ्रेंड्स, और चाहो तो आप इसको झटपट भी बना सकते हो। किस तरीके से हमने बनाया है चलिए हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये वाली क्लिपिंग जो है अप्रैल के लास्ट वीक की है, जबकि लॉकडाउन चल रहा था। तो मैंने जो था ये Portulaca के ये जो लंबी लंबी स्टिक्स होती है ना, इन सबको ले लिया। यहाँ पर हमने केवल सिक्स स्टिक्स ली हैं, सिक्स ब्रांचेस ली हैं और सभी एक हाइट की हैं। जितनी भी नीचे की ये जो लीव्स हैं ना, इन सबको बहुत ही केयरफुली हटाइएगा, जोर ज़बरदस्ती बिल्कुल मत करिएगा। अगर ब्रांचेस हों तो उनको भी हटा दीजिएगा। इस तरीके से सारी ही हटानी है, एक भी नहीं रखना है। और दोस्तों जितनी भी लीजिएगा सब एक हाइट की लीजिएगा, देखिए इस तरीके से। और ये जो ऊपर वाली जो लीव्स लगी हैं इनको तो बहुत केयरफुली हटाइएगा, नहीं तो फ्रेंड्स ये तुरंत टूट जाती हैं। हमें टूटी हुई स्टिक्स यूज़ नहीं करनी है, हमें सब एक ही हाइट की चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ हमने सिक्स लिया है, आप जो है थ्री के टेबल में जो नंबर आते हैं ना उतनी ले सकते हो, चाहे आप नाइन ले लो, चाहे आप फिफ्टीन ले लो या ट्वेल्व ले लो, जितनी भी ले लो। इन सबको मैंने बराबर हाइट में कर दिया है और बराबर हाइट में करने के बाद यहाँ पर मैं धागे से बांध दे रही हूँ। अगर आप रबड़ बैंड भी लगा सकते हो, लेकिन रबड़ बैंड को टाइट मत लगाइएगा, नहीं तो ये टूट जाएंगी। फिर इसको जो है जैसे ब्रेड बनाते हैं ना, चोटी, मैंने इनको थ्री ग्रुप्स में बांट दिया है, दो दो स्टिक्स करके। और इस तरीके से देखिए चोटी की तरह बना ले रहे हैं, जैसे चोटी बनाई जाती है ना, सिंपली ऐसे ढीली ढीली चोटी बना रहे हैं, क्योंकि आगे जा कर के ये ग्रो होंगी, मैच्योर होंगी, तो इनको ग्रो होने के लिए जगह चाहिए। और ये जो ऊपर का हिस्सा है यहाँ पर भी इसको हम थ्रेड से बांध दे रहे हैं ताकि ये खुले नहीं, नहीं बांधोगे तो ये खुल जाएंगी ये। और ढीला ढीला ज़रूर थोड़ा करिएगा ताकि इनको जो है ग्रो होने का पूरा चांस मिले और ये टूटे नहीं आपस में। टाइट भी बहुत बहुत मत बनाइएगा। इसके बाद इसको जो है सीधा रहे ये पूरी इस तरीके से, तो यहाँ पर हम एक लोहे के तार, मेटल का जो वायर है ना, इसको ले रहे हैं। मेरे पास तो देखिए पतला है, अगर आपके पास मोटा वायर है तो ले लीजिए। लॉकडाउन के समय हमें तो कुछ जो भी घर में मुझे मिल गया वही मैंने यूज़ कर लिया है। इसको यहाँ पर डाल दे रहे हैं। इस केस में लकड़ी की स्टिक बिल्कुल मत लगाइएगा फ्रेंड्स, नहीं तो लकड़ी की स्टिक बहुत दिन तक लगे लगे सड़ जाती है। बस हमको जो है इस तरीके से करके सपोर्ट दे देना है ताकि इसकी जो ब्रांचेस हैं ये लुढ़के नहीं, गिरे नहीं। ऐसे इसको वायर को पीछे की तरफ हम छुपा देंगे।
ये ऐसे बन गया देखिए। अब जो है इसको चलिए मिट्टी में भी लगा लिया जाए। ये छोटा सा मैंने प्लास्टिक का कप टाइप का लिया है, इसमें जो है मैं खाली कंपोस्ट भर रही हूँ, केवल कंपोस्ट है इसलिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं चाहती हूँ ये अच्छे से ग्रो हो और जल्दी थोड़ा फ्लावरिंग भी इसमें स्टार्ट हो। अभी इसकी कलियाँ वगैरह नहीं थी, तो कम से कम जो है ये दो इंच का हिस्सा हम मिट्टी में दबाएंगे और जो यहाँ पर तागा लगा है, थ्रेड लगा है, वो उसको भी मिट्टी में दबा देंगे। ये मेरी खाली कंपोस्ट है, उसमें कुछ नहीं मिला है। और इसको अच्छे से प्रेशर दे के दबाइएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ऊपर जो है वेट ज़्यादा है और दो इंच इसीलिए डाल रहे हैं कि अच्छे से मिट्टी में इसकी जड़ें जो हैं फैलने लग जाए और इसको जो है थोड़ा सा ताकत मिले तो ये खड़ा रहेगा मजबूती से। ये इस तरीके से। और इसको बाद में जैसे जैसे बढ़ेगा तो ये इधर पानी भी डालना डाल देते हैं। इसको चाहे तो आप फुल सनलाइट में रखो, चाहे कहीं भी रखो, ये ग्रो हो जाएगा। लेकिन बाद में एक हफ्ते बाद तो उसको पूरी फुल सनलाइट में दीजिएगा। जब ये ग्रो होगा तो ऊपर से हम इसको बांध देंगे ये ऐसे। अब इसको जो है फ्रेंड्स, इसमें जो भी एक्स्ट्रा ब्रांचेस निकलेंगी उस सबको काटते रहना बहुत ज़रूरी है। और तागा देखिए, तार ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ ये बढ़ता जाएगा। फ्रेंड्स आज जो है पंद्रह जून हो गई है और ये ग्रोथ है इसकी। यहाँ पर मैंने इसको रेड थ्रेड से बीच में बांध दिया था, क्योंकि बारिशें काफ़ी हो रही थी और फूल वूल के वेट के चक्कर में ये का, जो तार लगाया था सपोर्ट नहीं कर रहा था, तो मैंने ये जो बांस की जो पतली सी स्टिक है ना, ये लगा करके रेड कलर के थ्रेड से बांध दिया था इसको। और बीच में यहाँ पर काफ़ी सारी नई नई पत्तियाँ वगैरह ब्रांचेस निकल आ रही थी, तो इन सबको मैं हटाती चल रही थी बराबर से। और इसमें जो था फर्टिलाइज़र वगैरह वही डाल रहे थे, जैसे वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह डाल रहे थे। तो जो मैं अपने सभी फ्लावरिंग प्लांट्स में डालते हैं वही सब डाल रहे थे। मुझे था कि इसमें खूब सारे फूल आए, तो फ्रेंड्स ये आ भी गए हैं। अभी भी इसकी केयर है, ऐसा नहीं कि नहीं है। अभी क्या करते हैं बताते हैं। और इसमें जो है मैं वेट कर रही थी जब खूब सारे फूल खिलेंगे जिस दिन, उसी दिन मैं आपको दिखाऊंगी, उससे पहले नहीं दिखाऊंगी। तो ये लकड़ी से पीछे सपोर्ट मिला है ताकि ये जो है लुढ़के नहीं। अब देखिए ये जो लंबी लंबी ब्रांचेस थोड़ी सी एक्स्ट्रा ग्रो हो जाती हैं ना, इनको मैं तुरंत हटा देती हूँ, क्योंकि ये फूल से नीचे वेट बढ़ेगा ना तो फिर ये गिरेंगे। तो ऊपर ही ऊपर मैं इनको ग्रो करने दे रही हूँ, नीचे बिल्कुल भी नहीं ग्रो करने दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा है आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।